तो दोस्तों, आज मैं Extraordinary Attorney Woo के ट्वेल्थ एपिसोड को एक्सप्लेन करूंगी। अगर आपने पहले के एपिसोड्स नहीं देखे तो मैं ऊपर आई बटन में डाल दे रही हूँ। एपिसोड की शुरुआत में हम एक life insurance company Mir Life को देखते हैं। वहाँ एचआर एक फीमेल एम्प्लॉय जिसका नाम Ms Kim था उसे बुलाकर बताता है कि इस कंपनी को एक जर्मन कंपनी ने एक्वायर कर लिया है और ओनरशिप चेंज की वजह से पॉलिसी में भी चेंज आया है। नए पॉलिसी के हिसाब से कंपनी में जो भी मैरिड कपल्स हैं उनमें से एक को रिजाइन करना होगा। एचआर रीजन ये बताता है कि मैरिड कपल को डबल इनकम आती है, अगर एक जॉब ना भी करे तो एक की इनकम आती रहेगी, तो वो लोग सिंगल इनकम फैमिली से ज्यादा स्टेबल हैं। एचआर फिर कहता है कि अगर मैरिड कपल्स में से कोई एक रिजाइन नहीं करता है तो हस्बैंड को अनपेड लीव पे डाल दिया जाएगा। एचआर Ms Kim को समझाते हुए कहता है कि उसे ही रिजाइन करना चाहिए, अपने हस्बैंड के करियर के लिए रुकावट नहीं लानी चाहिए। Ms Kim ये सब सुनकर बहुत दुखी होती है और बाहर निकलती है तो उसे एक दूसरी एम्प्लॉय मिलती है जिसका नाम Ms Lee रहता है। Ms Lee भी अपने हस्बैंड के साथ वहाँ काम करती थी और इसलिए एचआर ने अगला उसे ही बुलाया था। Ms Kim फिर अपने हस्बैंड से मिलती है तो वो बताता है कि एचआर ने उससे कहा है कि वो अपनी वाइफ को रिजाइन करने के लिए कन्विंस करे। कंपनी का एम इस बहाने से फीमेल एम्प्लॉयज को निकालने का लग रहा था। Ms Kim ये सुनकर बहुत रोने लगती है क्योंकि उसने इस कंपनी के लिए बहुत कुछ किया था और अब उसे जॉब छोड़ना पड़ रहा था। एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे आपको फ्यूचर में अपलोड होने वाले एपिसोड्स की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इधर hanbada लॉ फर्म में हम देखते हैं कि CEO आकर Jung Myeong को बताती है कि जैंग जे ने अटर्नी पार्क पे पिछली रात हमला कर दिया था और वो हॉस्पिटल में है। Jung Myeong को याद आता है कि उसने जैंग जे को पहले रिप्रेजेंट किया था जब उसने अपने डैड का बहुत बुरी तरह से मर्डर किया था और कुछ दिन पहले ही जेल से वो बाहर निकला है। CEO की समझ में नहीं आ रहा था कि जैंग जे ने पार्क पे अटैक क्यों किया। Jung Myeong और पार्क की वजह से ही उसे बस आठ साल की सजा मिली थी, वरना क्राइम के हिसाब से उसे ज्यादा सजा मिलनी चाहिए थी। CEO ये भी बताती है कि अटैक के बाद जैंग जे को अभी तक पुलिस पकड़ नहीं पाई है, तो ये सुनकर Jung Myeong थोड़ा नर्वस होता है और सोचता है कि जैंग जे उसके पीछे भी आ सकता है। यही सब सोचते हुए Jung Myeong फिर लिफ्ट में जाता है तो एक मास्क वाला आदमी भी अंदर आता है। वो अंदर आके कोई बटन नहीं दबाता तो Jung Myeong को शक होता है कि कहीं ये जैंग जे तो नहीं। ये सब सोचकर Jung Myeong को टेंशन हो रहा था, पर तभी लिफ्ट रुकता है और वो आदमी कहीं गायब हो जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि Mir Life का एचआर Jung Myeong के पास अपना केस लेकर आता है। वो अपने नए पॉलिसी के बारे में बताता है कि मैरिड कपल्स में से एक को रिजाइन करने को बोला गया है। उन लोगों ने फीमेल एम्प्लॉइज को फोर्स नहीं किया था रिजाइन करने को, पर एक सौ बारह मैरिड कपल्स में से अट्ठानवे वाइफ्स ने ऑलरेडी रिजाइन कर दिया है। उनमें से दो ने कंपनी पे केस कर दिया है और अपोजिशन लॉयर ये क्लेम कर रही है कि उसके कंपनी ने फीमेल एम्प्लॉइज के साथ डिस्क्रिमिनेशन किया है। Jung Myeong पूछता है कि जो दो एम्प्लॉइज ने केस किया है वो काम में कैसे थे।
एचआर बताता है कि उनमें से एक मिस किम सीनियर मैनेजर थी और अपने काम के लिए बहुत डेडिकेटेड थी। उसे तो दो बार बेस्ट एम्प्लॉय अवार्ड भी मिला था। और दूसरी मिस ली असिस्टेंट मैनेजर थी और वो भी अपने काम में बहुत अच्छी थी। इनकी बातचीत से हमें ये भी पता चलता है कि अपोजिशन लॉयर का नाम रियू जयसुख है और वो ह्यूमन राइट्स वाले केसेस लेने के लिए फेमस तो थी, पर वो ज्यादातर केसेस हार भी जाया करती थी। Jung Myeong, चोइसू और यंगवू कोर्ट पहुंचते हैं तो सब देखते हैं कि Attorney Ryu कोर्ट के बाहर अपनी क्लाइंट के साथ प्रोटेस्ट कर रही थी। सब लोग जब जज के सामने जाते हैं तो जज Attorney Ryu का नाम देखकर खुश हो जाते हैं क्योंकि उनका फैमिली नेम भी रियू था, पर Attorney Ryu इस बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देती। Jung Myeong जज से कहता है कि Attorney Ryu अपने क्लाइंट्स के साथ कोर्ट के बाहर ही प्रोटेस्ट कर रही थी, ट्रायल फेयर रखने के लिए उन्हें ऐसा करने से रोकना चाहिए, पर जज कहते हैं कि प्रोटेस्ट से उन्हें कोई मतलब नहीं क्योंकि उससे उनके जजमेंट पे कोई असर नहीं पड़ेगा। इधर हम देखते हैं कि यंगवू अपने डैड के साथ बैठ के फ्रूट्स खा रही थी। उसके डैड पूछते हैं कि वो रिलेशनशिप में है क्या, तो यंगवू मना कर देती है। तो उसके डैड हैरान होकर कहते हैं कि जब रिलेशनशिप में नहीं हो तो किस क्यों कर रही थी घर के बाहर। यंगवू कहती है कि वो दोनों अभी एक दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए डेट्स पे जा रहे हैं, पर रिलेशनशिप में अभी नहीं है। अगला सीन हम कोर्ट का देखते हैं जहां Attorney Ryu एचआर से क्वेश्चनिंग करते हुए कहती है कि Mir Life का इंटेंशन अपने फीमेल एम्प्लॉइज को रिजाइन कराने का था और इसके लिए उन्हें ब्लैकमेल भी किया गया, ये कहकर कि अगर वो रिजाइन नहीं करेंगी तो उनके हस्बैंड्स को अनपेड लीव पे डाल दिया जाएगा। फिर Attorney Ryu बहुत से पॉइंट्स पढ़ के सुनाती है जो एचआर ने फीमेल एम्प्लॉइज को बोले थे और उससे ये साफ पता चलता है कि वो फीमेल एम्प्लॉइज को रिजाइन करवाना चाहता था। इस पे एचआर कहता है कि ये बस उसका पर्सनल ओपिनियन था जो कंपनी के पॉलिसी से अलग है, पर Attorney Ryu ये नहीं मानती और कहती है कि उसने जो कुछ कहा था वो कंपनी की तरफ से ही कहा था क्योंकि वो उस समय कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहा था। फिर Jung Myeong Mir Life की एक दूसरी एम्प्लॉई से क्वेश्चंस पूछता है। वो एम्प्लॉई कहती है कि उसके केस में उसके हस्बैंड ने रिजाइन किया, उसने नहीं, क्योंकि रेजिग्नेशन वॉलेंट्री था, कंपनी पॉलिसी सेक्सुअली डिस्क्रिमिनेटरी नहीं है। Attorney Ryu उस एम्प्लॉई को क्रॉस एग्जामिन करती है जिसे पता लगता है कि उसके हस्बैंड का कुछ समय पहले ही कैंसर का ऑपरेशन हुआ था। वो इशारा करती है कि उस समय इस एम्प्लॉय को एक महीने का पेड लीव मिला था जो कि कंपनी के लिए बहुत अनयूजुअल है और उसी बेनिफिट की वजह से आज वो कंपनी की तरफदारी कर रही है। कोर्ट के बाहर मिस किम और मिस ली उस एम्प्लॉय से कहते हैं कि उसे बुरा फील करने की जरूरत नहीं है, उन्हें पता है कि उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था। ये सुन के वो एम्प्लॉय सॉरी बोल के रोने लगती है। फिर तीनों ही गले लग के रोने लगते हैं। Jung Myeong बाकी लोगों के साथ बाहर निकला तो मिस ली उन्हें स्नैक ऑफर करती है। उस समय यंगवू की नजर उसके बैग में लगे कीचेन पे पड़ती है और वो उस डिजाइन को बड़े ध्यान से देखती है। फिर लौटते हुए यंगवू की नज़र एक टैक्सी पे पड़ती है जिसमें कीचेन वाला ही डिजाइन बना था, तो वो Jun Ho से पीछा करने को कहती है। वो टैक्सी में डिजाइन वाले एड को देखती है जो कि एक विमेंस इनफर्टिलिटी हॉस्पिटल का था। ये देखकर यंगवू को आइडिया आता है। यंगवू अपने ऑफिस में देर रात काम कर रही थी तो क्यों आकर उसे बताता है कि Mir Life ने जो कुछ किया वो Hanbada की वजह से ही है। Hanbada ने ही Mir Life को सिखाया था कि वो चालाकी से अपने फीमेल एम्प्लॉयज को रेजिग्नेशन के लिए कन्विंस करे। क्यों ने ये सब यंगवू को Hanbada के अगेंस्ट करने के लिए बताया, क्योंकि Tae-Sumi ने उससे कहा था कि वो यंगवू को Hanbada से निकलवा दे। पर यंगवू ये जानकर बहुत परेशान हो जाती है और जाकर Jung Myeong से पूछती है। Jung Myeong कहता है कि Hanbada ने बस एक सुझाव दिया था Mir Life को कंपनी की ग्रोथ बढ़ाने के लिए। यंगवू कहती है कि उन्हें ये केस नहीं लेना चाहिए क्योंकि इस तरह तो वो लोग वुमेन के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन को सपोर्ट कर रहे हैं। Jung Myeong इरिटेट हो जाता है और चिल्लाकर कहने लगता है कि अटर्नी का काम अपने क्लाइंट को जीताना होता है, सही गलत सोचना नहीं, उसके लिए जज है। यंगवू Jung Myeong के फेशियल एक्सप्रेशन देखकर पूछती है कि वो गुस्सा कर रहा है क्या, तो Jung Myeong खुद को शांत करके अच्छे से यंगवू से कहता है कि वो ट्रायल की तैयारी करे। अगले दिन कोर्ट में Ms Lee के क्वेश्चनिंग के दौरान यंगवू कोर्ट को बताती है कि Ms Lee women's infertility clinic में ट्रीटमेंट करवा रही है और इस वजह से उसे बहुत छुट्टी लेना पड़ा था। यंगवू का कहना था कि Ms Lee प्रेगनेंसी प्लान कर रही है, इसलिए उसे छुट्टी की बहुत जरूरत पड़ने वाली है, पर कंपनी की हालत सही नहीं होने के कारण उसे 90 डेज पेड मैटरनिटी लीव भी नहीं मिलेगा और इसलिए उसने अपनी मर्जी से रिजाइन किया ताकि उसे सेवरेंस पे और छुट्टी दोनों मिल सके। किसी ने उसे फोर्स नहीं किया था। कोर्ट के बाहर Attorney Ryu आकर यंगवू से कहती है कि उसे Hanbada की जगह उसके साथ काम करना चाहिए ताकि वो लोगों की मदद कर पाए। क्योन ये देखकर सबको दिखाता है कि यंगवू Opposition lawyer से बात कर रही है और सबको थोड़ा अजीब लगता है। ऑफिस में क्योन केस रिलेटेड मटेरियल्स यंगवू के ऑफिस से लेकर Attorney Ryu को भेज देता है और उसमें यंगवू का बिजनेस कार्ड भी डाल देता है। घर लौटते हुए यंगवू Jun Ho को बताती है कि उसके डैड ने उन्हें किस करते देख लिया था, पर उसने कह दिया कि वो लोग रिलेशनशिप में नहीं है। तो ये सुन के Jun Ho कहता है कि अगर हम ऑफिशियली साथ नहीं है तो मैं तुम्हारे साथ अजीब अजीब डेट्स पे क्यों जाता हूँ, कभी जॉगिंग करते हुए कचरा उठाना, कभी पूरा दिन गेम्स खेलते रहना, मुझे ये सब पसंद नहीं है, फिर भी तुम्हारी कंपनी के लिए मैंने किया और तुम कहती हो कि हम रिलेशनशिप में नहीं है। ये सुन के यंगवू थोड़ा सोच में पड़ जाती है। अगला सीन हम कोर्ट का देखते हैं जहां Attorney Ryu कहती है कि उसे कुछ डॉक्यूमेंट्स भेजे गए थे एनोनिमसली, जिससे प्रूफ हो जाएगा कि सब कुछ Mir Life ने पहले से प्लान किया हुआ था। क्योन को लग रहा था कि वो उसके भेजे मटेरियल्स निकालेगी, पर वो एचआर की नोटबुक निकालती है। वो कोर्ट को नोटबुक के पेजेस की फोटोज दिखाती है, जिससे ये क्लियर पता चल रहा था कि Mir Life ने फीमेल एम्प्लॉइज को रिजाइन करवाने का प्लान बनाया था और उनके हस्बैंड्स के नाम पे उन्हें ब्लैकमेल किया था। Jung Myeong ऑब्जेक्ट करके कहता है कि एचआर ने नोटबुक एविडेंस में नहीं दिया, उसे इलीगली ऑब्टेन किया गया, इसलिए उसे इनवैलिड कर दिया जाए। पर Attorney Ryu कहती है कि ऐसा क्रिमिनल प्रोसीजर में होता है, पर ये तो सिविल प्रोसीजर है। जज नोटबुक को एज अ एविडेंस एक्सेप्ट कर लेते हैं, जिसे सुनकर Attorney Ryu और उसके क्लाइंट्स खुश हो जाते हैं। यंगवू देखती है कि Ms Kim उसी एम्प्लॉय को इशारा करती है जिसने Mir Life के सपोर्ट में बयान दिया था। असल में उसी एम्प्लॉय ने नोटबुक चुराया था एचआर के ऑफिस से। फाइनल ट्रायल में जज Mir Life के फेवर में डिसीजन देते हैं, ये कहते हुए कि भले Mir Life का इंटेंशन फीमेल एम्प्लॉइज को निकालने का था, पर किसी भी एम्प्लॉइज को रेजिग्नेशन के लिए फोर्स नहीं किया गया था। हाँ, कन्विंस करने की कोशिश जरूर की गई थी, पर लास्ट डिसीजन एम्प्लॉइज का ही था, इसलिए ये डिस्क्रिमिनेशन का केस नहीं है। डिसीजन सुन के Attorney Ryu और उसके क्लाइंट्स मायूस हो जाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि Attorney Ryu ने आफ्टर ट्रायल पार्टी रखा था, जिसमें यंगवू और चोइसू भी इनवाइटेड थे। Attorney Ryu यंगवू को एक पैकेट देती है जो क्योन ने उसे भेजा था। यंगवू वो डॉक्यूमेंट्स और पैकेट में अपना बिजनेस कार्ड देखकर चौंक जाती है, फिर पूछती है कि उसने ये मटेरियल एविडेंस में क्यों नहीं यूज किया। Attorney Ryu कहती है कि अगर उसने ये मटेरियल्स यूज कर लिया होता तो यंगवू प्रॉब्लम में फंस जाती, इसलिए उसने यूज नहीं किया। लास्ट सीन में हम देखते हैं कि Jung Myeong को लिफ्ट में फिर से वही मास्क वाला आदमी दिखता है, तो वो लिफ्ट से निकलकर भागता है। तो उसे ऐसा लगता है कि वो आदमी उसका पीछा कर रहा था। वो अपने ऑफिस में दौड़ता हुआ पहुंचता है, तभी उसे CEO का मैसेज आता है जो बताती है कि जैंगजे पकड़ा गया है। Jung Myeong को तभी जोर से खांसी आने लगती है और वो देखता है कि उसके मुंह से खून निकल रहा है। ये देखकर वो थोड़ा डरता है और कहता है कि मैं बीमार हूँ क्या। ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.